Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 maths Arihant workbook का chapter 8 who is heavier. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। Who is heavier, tick the one for which you need a bigger bag. अब यहाँ पर आपको एक में टिक लगाना है जो कि बिगर बैग होगा, ठीक है। अब इसमें देखिए जैसे है आपको यहाँ पर दिया गया है कि फाइव के जी ऑफ पेपर, ठीक है, फाइव के जी ऑफ पेपर, वन के जी ऑफ बुक्स। अब इसमें देखिए दोनों में बिगर बैग कौन सा होगा, किस बैग में ज़्यादा आएगा, यानी कि फाइव के जी ऑफ पेपर, पेपर जो है वो फाइव के जी है तो ये ज़्यादा होगा, और वन के जी ऑफ बुक, जो वन के जी बुक है वो कम होगा, यानी कि बड़ा बैग कौन सा बनेगा, फाइव के जी वाला, ठीक है। तो इसमें हम टिक लगाएंगे। फाइव के जी ऑफ बीन्स और वन के जी ऑफ कैरेट। अब कि, किस में बड़ा बैग बनेगा, तो फाइव के जी ऑफ बीन्स, फाइव के जी है, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। वन के जी ऑफ करी लीव्स या वन के जी ऑफ जिंजर। तो देखिए इसमें बड़ा बैग दोनों ही वन के जी है, इसमें आपको सोचना है कि वन के जी दोनों ही है, लेकिन बड़ा बैग किस में बनेगा, जो जिंजर है, जिंजर को अगर हम आ, वेट करेंगे तो ये कितना होगा, ये थोड़ा छोटा हो जाएगा, लेकिन जो करी लीव्स है ये ज़्यादा होगा, ठीक है। आप वन के जी ही करी लीव्स लेंगे, लेकिन ये ज़्यादा जो है क्वांटिटी इसका ज़्यादा होगा, यानी कि बड़ा बैग कौन सा बनेगा, करी लीव्स का। इसमें हम टिक लगाएंगे। वन के जी ऑफ पीनट्स और वन के जी ऑफ चूमिन सीड्स। अब देखिए पीनट्स जो है ना वन के जी वो थोड़ा कम लगेगा, लेकिन अगर च्यूमिन सीड्स अगर आप लेते हैं तो वो आपका ज़्यादा होगा वन के जी में, ठीक है। तो इसमें हम टिक लगाएंगे। वेट दोनों का बराबर होगा, लेकिन आपको देखने में वो ज़्यादा लगेगा, ज़्यादा स्पेस लेगा, ठीक है। वन के जी ऑफ रेड पाउडर और वन के जी ऑफ रेड चिली। अब देखिए रेड पाउडर है, ठीक है, उसी का पाउडर है, चिली का पाउडर बना हुआ है, लेकिन वो आपका कम होगा। लेकिन अगर आप चिली को वेट करते हैं तो रेड चिली वो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसमें टिक लगाएंगे। वन के जी ऑफ टोमेटोज़ और वन के जी ऑफ लेमन्स। अब देखिए टोमेटोज़ अगर आप वेट करते हैं तो कम होगा, लेकिन लेमन अगर आप वेट करते हैं तो ये ज़्यादा होगा टोमेटो के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसमें हम टिक लगाएंगे, जो ज़्यादा जो बड़ा बैग होगा ना तो उसमें। वन के जी ऑफ पॉपकॉर्न्स और वन के जी ऑफ आइस क्यूब्स। अब किसका होगा आइस क्यूब, आप छोटा सा जब आइस लेते हैं, आइस क्यूब लेते हैं, कितना छोटा सा होता है, लेकिन आप अगर पॉपकॉर्न लेते हैं तो थोड़ा सा पॉपकॉर्न देखते हैं कितना ज़्यादा हो जाता है, यानी कि वन के जी पॉपकॉर्न कितना है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है, आइस क्यूब के अकॉर्डिंग। तो इसमें हम टिक लगाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से आपको इसे बनाना है।
A shopkeeper weighed different items on the weighing scale. Tick the one which will be heavier. अब यहाँ पर जो है ना शॉपकीपर ये सारा डिफरेंट आइटम्स जो है ना उसे जो है ना वेट कर रहा है वेदिंग स्केल से। अब इसमें आपको उसमें टिक करना है जो कि हैवियर है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हैवियर कौन कौन सा है, जो हैवियर है उसमें करना है, ठीक है। वन नंबर में ए और बी दो दिया गया है, तो ये वाला हैवियर है, ठीक है, केक, इसमें टिक लगाएंगे। इसके बाद है इन दोनों में कौन सा हैवियर है, ये वाला हैवियर है, टिक लगाएंगे। अब इन दोनों में तो ये वाला, अब इनमें कौन सा है तो ये वाला है, ठीक है। इस तरीके से बनाना है। इसके बाद है Rohan distributed wheat in an orphanage. The quantity of wheat the quantity of wheat he gave was double the weight of each child. अब यहाँ पर जो है ना क्वांटिटी, जो वेट का जो क्वांटिटी uh, है ना, तो वो कितना है, एक चाइल्ड uh, का डबल है। Fill in the blanks to know how much weight each child got. Mark one has been done for you. तो यहाँ पर जो है ना आपको बताना है कि कितना वेट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वेट ऑफ चाइल्ड, ठीक है, और क्वांटिटी ऑफ वेट। अब यहाँ पर जो है ना सेवन के जी एक चाइल्ड का वेट है, ठीक है। अब इसका क्वांटिटी नापना है, तो यहाँ पे बताया गया है ऊपर में ही कि एक जो है ना बच्चे का डबल होना चाहिए, तो डबल होगा तो हम क्या करेंगे, सेवन प्लस सेवन, दो बच्चे के बराबर होगा, तो सेवन प्लस सेवन कर देंगे is equal to fourteen K G, ठीक है। अब फोर्टीन के जी अगर इधर लिखा हुआ है तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, fourteen plus fourteen is equal to twenty eight K G. अब यहाँ पर थर्टीन प्लस थर्टीन किया हुआ है, डबल किया हुआ है, ट्वेंटी सिक्स के जी है, यानी कि यहाँ पर कितना आना चाहिए, थर्टीन के जी। अब यहाँ पर फिफ्टी प्लस फिफ्टी यानी कि हंड्रेड के जी है, तो यहाँ पर डबल है तो यहाँ पर हम सिंगल लिखेंगे, ठीक है, फिफ्टी के जी, ठीक है। यानी कि वेट कितना है एक चाइल्ड का, फिफ्टी के जी। तो इधर सारा वेट लिखा गया है और इस साइड में आपको इसका डबल कर देना है, ठीक है। इसके बाद है आपका Mala cooked a dish and note down the ingredients in her notebook. Mala जो है ना एक डिश बना रही है, ठीक है, जो कि उसने अपने नोटबुक में उसके सारे इंग्रेडिएंट्स नोट किए हैं। Help her fill in the fill in their correct amount used in the recipe by the words given in the box below. One has been done for you. तो नीचे जो है ना आपको करेक्ट अमाउंट बताना है कि वो जो डिश बना रही है उसमें जो करेक्ट इंग्रेडिएंट है कि कितना कितना किस क्वांटिटी में लगेगा, ठीक है। तो ये आपको नीचे फिल करना है। तो यहाँ बॉक्स में दिया गया है।
ठीक है। अब देखिए दाल, तो हाफ के जी दाल लगेगा। सॉल्ट कितना होगा, half spoon, turmeric a pinch, onion 1 K G, water 6 glasses और गार्लिक 4 पीसेस। तो ये सारा जो है आपको फिल करना है, ठीक है। उसके बाद है guess their weights and match the following. अब इसमें जो है ना आपको गैस करना है कि इसका वेट कितना होना चाहिए, ठीक है, और मैच करना है। तो देखिए एक जो है ना कार का वेट कितना होना चाहिए, 1400 के जी, ठीक है। उसके बाद है आपका और ये सेकंड में ये बच्चे का कितना होना चाहिए, तो इसका 20 के जी, ठीक है। तो 20 के जी से मैचिंग करेंगे, ठीक है, 20 के जी। और उसके बाद ये एलिफेंट का कितना होना चाहिए, 2300 के जी, 2300 के जी, ये बहुत ज़्यादा हेवी होता है, ठीक है। उसके बाद आपका जो ये है ब्रश, इसका कितना हो-, होना चाहिए, 10 ग्राम, बहुत ही, अ, जो है लाइट वेट का होता है, ठीक है। उसके बाद है आपका, अ, 4 नंबर में बाईसाइकिल, बाईसाइकिल का वेट कितना होना चाहिए, 11 के जी, ठीक है। इसे हम इसके साथ मैचिंग करेंगे, यानी कि 11 के जी। उसके बाद है, अ, ये जो काव है, काव का वेट 1000 के जी, ठीक है। उसके बाद है आपका रैबिट, तो रैबिट का वेट कितना होना चाहिए, 2 के जी। और एक कप का वेट कितना होना चाहिए, 250 ग्राम, कप या मग बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसका 250 ग्राम, इसके साथ में मैचिंग करेंगे, ठीक है। तो ये सारा आपको इसके अकॉर्डिंग मैचिंग करना है, तो इसी तरह से बना लेंगे। उसके बाद है यहाँ पर circle the objects which weight more than 1 K G. अब उसमें आपको सर्कल करना है कि जिसका वेट 1 के जी से ज़्यादा है, ठीक है। तो 1 के जी से ज़्यादा किसका किसका वेट है, तो 10 एप्पल्स कितना होगा, ये 1 के जी से ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसमें हम सर्कल करेंगे, ठीक है। उसके बाद ए पैक ऑफ पेन्स, तो इसका वेट नहीं होगा 1 के जी से ज़्यादा, ठीक है। अब बेड का कितना होगा, 1 के जी से ज़्यादा होगा, ठीक है। और डज़न एग्स, इसका नहीं होगा। उसके बाद है ए बाथ टब, ए बाथ टब का भी वेट 1 के जी से ज़्यादा ही होगा, इसमें सर्कल करेंगे। ए सैक ऑफ राइस, एक जो राइस का जो बोरी होता है उसका वेट भी कि-, कितना होगा, 1 के जी से ज़्यादा होगा, इसमें भी हम सर्कल करेंगे। ए सोफ़ा, सोफ़ा का भी वेट वन के जी से ज़्यादा होगा। थ्री स्पून्स, इसका वेट नहीं होगा, वन के जी से कम होगा। ठीक है, जो ज़्यादा होगा वन के जी से उसमें हमें सर्कल करना है। तो इसी तरीके से बना लेंगे। Tick the correct weight, one has been done for you. अब यहाँ पर आपको करेक्ट वेट में टिक करना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर ये वाला है, अब इसका वेट कितना होना चाहिए, more less than one K G. अब वन के जी से ज़्यादा होना चाहिए या वन के जी से कम होना चाहिए, तो वन के जी से ज़्यादा होना चाहिए, तो यहाँ पर हम मोर में टिक लगाएंगे। एक स्पून है, इसका वेट वन के जी से ज़्यादा होगा या कम, तो वन के जी से कम होगा, तो इसमें लेस में टिक लगाएंगे। ठीक है, इसका वेट, पेन का वेट वन के जी से कम होगा, लेस में लगाना है। मोबाइल का तो वन के जी से कम होगा, लेस में टिक लगाना है। अब एक कार का वेट कितना होगा, तो वन के जी से ज़्यादा होगा, मोर में टिक लगाना है। अब इसका ये जो लंच बॉक्स है इसका वेट कितना होगा, वन के जी से कम, तो लेस में टिक लगाएंगे। मैंगो, इसका कितना होगा, वन के जी से कम, लेस में लगाएंगे। और ये जो काव है इसका वेट वन के जी से ज़्यादा होगा, तो मोर में टिक लगाएंगे। ठीक है, इसी तरीके से आपको बना लेना है। उसके बाद है estimate the weight more less of the following, one has been done for you. अब यहाँ पर आपको एस्टिमेट एक करना है कि इसका वेट कितना होना चाहिए, जो है ज़्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए। ठीक है, आपको एक अनुमान लगाना है। तो जैसे ये वाला है तो इसका वेट कितना होना चाहिए, मोर देन हाफ के जी। अब यहाँ पर वेट दिया गया है कि हाफ के जी से ज़्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपको लिखना है। ठीक है, तो यहाँ जैसे कि मोर एक तो बताया गया है, अब इसका वेट कितना होगा, हाफ के जी से कम होगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे लेस। ठीक है, आप अच्छे हैंडराइटिंग में लिखेंगे। और इसका कितना होगा, तो इसका हाफ के जी से कम होगा, तो हम इसमें भी लेस लिखेंगे। उसके बाद ये एक जो बच्चे का वेट कितना होगा, हाफ के जी से ज़्यादा होगा, तो मोर लिखेंगे इसमें। इसके बाद ये सीज़र का वेट हाफ के जी से कम होगा, तो लेस लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद इसका ये गाड़ी का वेट कितना होगा, ट्रक का, इसका आपका हाफ के जी से ज़्यादा होगा। ठीक है, तो इसमें हम मोर लिखेंगे। ठीक है, इसी तरीके से आपको बना लेना है। Given below are the pictures of different weights. यहाँ पर जो नीचे में पिक्चर दिया गया है डिफरेंट वेट्स का। ठीक है, which weights will be use to weight the given object, one has been done for you. तो यहाँ पर जो है ना नीचे आपको जो है uh, कुछ बताया गया है, जैसे कि हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट को वेट करते हैं तो हम किन किन चीज़ों का यूज़ करते हैं, किस किस वेट का हम लोग यूज़ करेंगे। ठीक है, जैसे कि एक तो दिया गया है, यहाँ पर आपको दिखाया गया है फाइव के जी का है, टू के जी का, वन के जी और फाइव हंड्रेड ग्राम।
ये चार ही है। अब इसी में से आपको यहाँ पर बताना है कि आप इसे अगर आप वेट करते हैं तो किन किन का यूज़ करेंगे। जैसे कि यहाँ पर है, एक तो बताया गया है एट के जी शुगर। अगर आप एट के जी शुगर को अगर आप वेट करते हैं तो किन किन का यूज़ करेंगे, तो देखिए फाइव के जी का यूज़ करेंगे और टू के जी और वन के जी, तो एट के जी हो जाता है। जो यहाँ पर लिखा गया है उसी को लेना है, ठीक है। इसके बाद है हाफ के जी कैरेट। हाफ के जी कैरेट को अगर आप वेट करते हैं तो इसके लिए कौन सा लेंगे, फाइव हंड्रेड ग्राम। फाइव हंड्रेड ग्राम वाला आप लेंगे। तो इस तरह से आप ये जो पिक्चर बना हुआ है ना, इस तरीके से आप पिक्चर भी बना देंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। इसके बाद है थ्री के जी ऑफ डम्बेल्स। अब थ्री के जी डम्बेल्स है तो थ्री के जी के लिए कौन सा कौन सा लेंगे आप, तो देखिए टू के जी और वन के जी, ठीक है। तो यहाँ पर आप टू के जी का लेंगे एक तो, और दूसरा कौन सा लेंगे, वन के जी का। One and a half K G onion. अब देखिए यहाँ पर कितना है, one and half K G onion है, तो वन के जी लेंगे, ठीक है। वन एंड हाफ है तो वन के जी एक लेंगे और एक कितना लेंगे, हाफ के जी, यानी कि फाइव हंड्रेड ग्राम, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन के जी, वन के जी और यहाँ पर फाइव हंड्रेड ग्राम, ठीक है। ये दो हम यूज़ करेंगे। इसके बाद है एट के जी वाटरमेलन। अब एट के जी वाटरमेलन के लिए तो फाइव के जी लेंगे, एक तो फाइव के जी लेंगे, दूसरा टू के जी लेंगे और तीसरा वन के जी लेंगे, ठीक है। इस तरीके से बनाना है, या फिर आप इसे दूसरे तरीके से भी और कोई दूसरा अगर यूज़ कर सकते हैं तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पर ये वाला नहीं रहे तो आप जैसे टू के जी का भी यूज़ कर सकते हैं। टू के जी का आप फोर टाइम्स यूज़ करेंगे, ठीक है, तो एट के जी हो जाएगा। लेकिन आपको इतना में ही ये जो दिया गया है इसी के अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना है, तो ये वाला आप लेंगे। उसके बाद है two and half K G potatoes. अब two and half K G potatoes है तो टू के जी लेंगे, ठीक है, और कितना लेंगे, हाफ के जी, यानी कि फाइव हंड्रेड ग्राम, ठीक है। तो ये हो गया आपका आ, कितना हो गया, टू के जी फाइव हंड्रेड ग्राम, यानी कि two hundred two hundred fifty K G, ठीक है।
तो देखिए इसमें अगर हम इसे ग्राम में कन्वर्ट करते हैं ना तो ये आपका 2500 ग्राम हो जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको केजी में ही बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप टू के जी फाइव हंड्रेड ग्राम इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको ये सारा सॉल्व करना है। जितना भी इस तरह का अगर आप आ जाता है तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से बनाइए। आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.